नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे subex लिमिटेड के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए या नहीं, और जो है आपको इस शेयर में आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर करके देंगे। इस शेयर के फंडामेंटल्स जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेट जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट कर रहे हैं, और क्यों हम इस शेयर पर इतना ज़्यादा बीरिश है, क्यों इस शेयर में इतना ज़्यादा वीक सेंटीमेंट बना है और क्यों एक ही रेंज में ये ट्रेड करा है, वो भी क्लियर कर देंगे। तो चलेगा स्टॉक का जो है टेक्निकल और जो है फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो गाइज़, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे subex लिमिटेड के बारे में, शेयर के फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें। तो सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो फ्री फ्लोट में 92% और क्लोजली हेल्ड जो है 7% है। तो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पे आपको जो है गाइज रेड फ्लैग देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं प्रमोटर्स ने काफ़ी ज़्यादा जो है अपना शेयर्स को डंप किया है, रिटेल इन्वेस्टर्स को चिपका है, इंस्टीट्यूट्स ने भी अपने माल बेचा है और रिटेल इन्वेस्टर को चिपका है। तो आप यहाँ पे ओनरशिप में साफ देख सकते हैं फ्री फ्लोट में 92% और क्लोजली हेल्ड सिर्फ 7% है। और वैल्यूएशन रेशो के बारे में बात करें तो कंपनी की वैल्यूएशन जो है अभी आपको पी रेशो जो है थोड़े एक्सपेंसिव जोन में मिल रहा है गाइस, और वैल्यूएशन भी थोड़ी एक्सपेंसिव लग रही है क्योंकि कंपनी के स्टॉक की जो अर्निंग्स है वो इतनी कम है कि कंपनी अपने जो है मार्केट कैप को और स्टॉक प्राइस को जो है जस्टिफाई नहीं कर पा रही। तो वैल्यूएशन पे भी यहाँ पे एक रेड फ्लैग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का रेवेन्यू क्वार्टर ऑन बेसिस पे गिरता गया है, प्रॉफिट मार्जिन गिरते गए हैं और जो नेट इनकम है गाइस वो भी गिरती गई है। रेवेन्यू कंपनी का ठीक है, बाकी ग्रॉस प्रॉफिट काफ़ी कम है, एक्सपेंसेस कंपनी पे है, नेट इनकम जो है नेगेटिव में है गाइस। और जो डिविडेंड हिस्ट्री के बारे में बात करें तो कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही। डेप्ट कंपनी पे जो है बड़ा क्वार्टर ऑन बेसिस पे, फ्री कैश और कैश इन इक्विवेलेंट्स में जो है हमें थोड़ी इंप्रूवमेंट जो है देखने को मिली है। तो गाइस subex लिमिटेड आपको पता है अभी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है अपने जो है ऑर्डर बुक मेंटेन करने में भी और कैश फ्लो वगैरह मेंटेन करने में भी, और ऊपर से जो रिसेशन आ रहा है ग्लोबल इकोनॉमीज पे, खासकर अमेरिका यूएसए में, क्योंकि यूएसए से इन्हें सबसे ज़्यादा जो था बिजनेस मिलता था और वहाँ पे आपको पता है कितना बड़ा इकोनॉमिक स्लो डाउन है, जिसकी वजह से इन्हें काफ़ी ज़्यादा जो है एक वीक सेंटीमेंट और एक जो है वीक ट्रेंड देखने को मिल रहा है और इनको ऑर्डर बुक भी मेंटेन करने में मुश्किल हो रही है। तो गाइस जब तक जो है ग्लोबल क्यूज ठीक नहीं होते, यूरोप अमेरिका में जो है फिर से इकोनॉमी रोबस्ट तरीके से चलती नहीं, तब तक जो है subex जैसे स्टॉक में आपको एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड देखने को मिलेगा और इनका ग्रोथ आउटलुक तब तक जो है एक नेगेटिव ही रहेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा अभी जो है subex लिमिटेड को आप अवॉइड कीजिए, किसी और टाइम जो इस शेयर में पोजीशन बनाई गई जब ग्लोबल इकोनॉमीज़ की कंडीशन थोड़ी ठीक हो जाए। बाकी अभी के लिए तो शेयर का ग्रोथ आउटलुक काफ़ी नेगेटिव है। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन।
तो गाइज़ यहाँ पे अब आपको subex लिमिटेड का चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करते हैं। तो चार्ट सेटअप जो है subex लिमिटेड का भी काफ़ी वीक है, काफ़ी नेगेटिव सेंटीमेंट और काफ़ी नेगेटिव ट्रेंड यहाँ पे बना है। एक डाउनवर्ड ट्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे बना है, डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी जो इस शेयर में बनी हुई। तो मैं आपको यही राय दूंगा, जब तक गाइज जो है यूरोपियन अमेरिकन इकोनॉमी ठीक नहीं होती तब तक जो है subex लिमिटेड जैसे स्टॉक जो है स्ट्रगल करेगी, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है बाहर के बिजनेस पे, क्योंकि बाहर से इन्हें काफ़ी ज़्यादा क्लाइंट बेस इनका है और बाहर का अगर क्लाइंट बेस वीक पड़ता है तो कंपनी के जो है प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है और कंपनी फिर एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड आपको दिखाती है। तो अभी मैं आपको यही राय दूंगा इस शेयर को अवॉइड कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार्ट सेटअप कितना नेगेटिव बना है, कितना वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड यहाँ पे बना हुआ है और एक कंसोलिडेशन फेज में स्टॉक गया है, वॉल्यूम भी काफ़ी ड्राई अप है, सेलिंग भी यहाँ पे बढ़ी हुई है। तो मैं आपको यही राय दूंगा subex लिमिटेड में आप जो है पोजीशंस मत बनाइए, ये शेयर आपको अभी कोई भी जो है रिटर्न बना के नहीं देगा। अभी के लिए जो है subex लिमिटेड एक सेल कॉल रहेगी और यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज आपको बनता हुआ दिखेगा। तो गाइस subex लिमिटेड को आप सेल कीजिए और इसमें बाइंग करने के बारे में मत सोचिए। तो गाइस ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।